हेलो गाइस, यूट्यूब के gurukul hub channel में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की ये वीडियो है खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए जो काफ़ी टाइम से preparation कर रहे हैं, साल भर से preparation कर रहे हैं, 2 साल से preparation कर रहे हैं या 6 महीने से preparation कर रहे हैं, ठीक है। और एक लंबे टाइम से preparation करने के बावजूद अच्छा खासा अपना एक लेवल नहीं बना पा रहे हैं या फिर अच्छा खासा रिजल्ट नहीं ला पा रहे हैं, ठीक है। और इसी वजह से वो थोड़ी सी टेंशन में रहते हैं और थोड़ी थोड़ी फ्रस्ट्रेशन भी आने लगती है। तो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए जिससे कि आप अच्छा खासा स्कोर कर पाएँ आने वाले एग्जाम में, और इस तरह की तैयारी करें जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी एक हाई लेवल बन जाए, एक अच्छे लेवल के साथ आप एग्ज़ाम देने जाएं और एग्ज़ाम भी आपका बेस्ट हो और उसके साथ साथ रिजल्ट भी आपका बेस्ट हो और फाइनली आप सेलेक्ट भी हो जाएं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो काफ़ी टाइम से preparation कर रहे होंगे, 1 साल, 2 साल, 2.5 साल, 3 साल, ठीक है, लेकिन फाइनली वो एक अच्छा खासा अपना स्कोर नहीं कर पा रहे होंगे। तो देखिए, पढ़ाई तो आप सब कुछ कर लेते हैं, है ना। हर स्टूडेंट पढ़ता है, बेहतर तरीके से पढ़ने की कोशिश करता है, एक टाइम देता है अपने आप को 8 घंटे का, 10 घंटे का डेली बेसिस पे, ठीक है। पढ़ाई तो बहुत सारी कर ली जाती है, लेकिन होता क्या है, जब एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं तो वहाँ पर कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स कराते हैं, कुछ ऐसी मिस्टेक्स कराते हैं जिससे कि वो एग्ज़ाम से आउट हो जाते हैं, या फिर ये भी कह लीजिए एग्ज़ाम टाइम में थोड़े से होपलेस हो जाते हैं और उसी वजह से उनका पेपर भी बिगड़ जाता है, है ना। तो देखिए, इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रख के आपको preparation करनी चाहिए। जब आपको ये चीज़, आपको एक एग्ज़ाम, 2 एग्ज़ाम देने के बाद जब आपको ये चीज़ पता चल गई है कि आपके साथ एग्ज़ाम में इस तरह की प्रॉब्लम्स आने वाली हैं, ठीक है, क्योंकि जब स्टूडेंट, कोई भी स्टूडेंट 2 साल से preparation कर रहा है तो मैं मानता हूँ उसने काफ़ी सारे एग्ज़ाम दे भी दिए होंगे, ठीक है। तो वहाँ पर आपको जब ये चीज़ें आपको पता होती हैं तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम को समझते हुए और अलग तरीके से एक अलग वे में काम करने की थोड़ी सी ज़रूरत हो जाती है। तो देखिए, यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको थोड़ा सा अपनी स्टडी में प्रैक्टिस पर ज़्यादा जोर देना है, क्योंकि पढ़ाई तो आपने कर रखी है भाई। जो बच्चा 2 साल से तैयारी कर रहा है और लग के तैयारी कर रहा है तो वो पढ़ाई में तो उसकी कोई कमी नहीं मानता मैं, है ना। अगर उसने पूरे मन से तैयारी की है, पूरे डेडिकेशन से तैयारी की है और फाइनली सेलेक्ट नहीं हो पाया है तो उसने तैयारी तो अच्छी की है, लेकिन वो उस चीज़ पर नहीं पहुंच पा रहा है जो एक competitive exam डिमांड करता है। तो देखिए, वहां पर आपको करना क्या है कि आपको एक प्रैक्टिस सेट लेना है, कोई भी प्रैक्टिस सेट ले लीजिए आप, ठीक है, कोई भी मार्केट में प्रैक्टिस सेट ले लीजिए, चाहे आप किसी भी एग्जाम की preparation कर रहे हैं। मैं कोई पर्टिकुलर ssc cgl के लेवल की बात नहीं कर रहा, मैं एसएससी सीपीओ के एग्जाम की बात नहीं कर रहा, CHSL की बात नहीं कर रहा, एमटीएस की बात नहीं कर रहा, मैं कर रहा हूँ सभी ऑल ओवर एग्जाम के बारे में, चाहे एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, ठीक है, स्टेट लेवल का कोई भी एग्जाम हो, रेलवे का कोई एग्जाम हो या बैंकिंग के एग्जाम का कोई भी एग्जाम हो। तो आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपके पास प्रैक्टिस सेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको करना क्या है, केवल देखिए पहले से preparation कर रखी है तो आपको ज़्यादा पढ़ने की तो ज़रूरत नहीं है। मेरी बात को ध्यान से समझे, आप अपने टाइम में से 2 घंटे निश्चित रूप से निकाल कर चलें। आपके पास और समय है या नहीं, मैं आज ऐसी बात बताऊंगा कि 2 घंटे की preparation से भी आप फाइनली फिर सेलेक्ट हो जाएंगे। आप एक्स्ट्रा पढ़ते हैं वो आपकी मर्जी, लेकिन 2 घंटे आपको मेरी इस बात के लिए जो मैं आप बताने जा रहा हूं उसके लिए आपको रखने ही होंगे। देखिए, आप एक प्रैक्टिस सेट लीजिए, डेली बेसिस पे आपको एक प्रैक्टिस सेट करना है, वही टाइम के अकॉर्डिंग जो भी आपका एग्जामिनेशन टाइम मिलता है। जैसे कि एसएससी की बात करें तो वहाँ पर 1 घंटे का टाइम मिलना है, है ना, प्रीलिम्स में, तो 1 घंटे के हिसाब से आपको वो डेली प्रैक्टिस सेट करना है। अगर मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो 2-2 घंटे के हिसाब से आपको मैनेज करना है। और कोई पेपर ऐसा है जहाँ पर 2.5 घंटे का पेपर होता है तो 2.5 घंटे के हिसाब से आप उसको करिए। डेली बेसिस पे आपको ये 1 घंटा या 2 घंटा तो आपको इस काम के लिए चाहिए कि आपको वो पेपर सेट सॉल्व करना है, ठीक। और अगले दूसरे घंटे में आपको करना क्या है, उसको चेक करना है, उसको चेक करना है और क्या करना है, उसको मार्क करके चलना है। आपको उसको चेक करना है कि आपने कितने क्वेश्चन किए, कितने सही किए, कितने गलत किए। सही पर इतने मार्क्स आते हैं, गलत पर इतने मार्क्स होते हैं, और आफ्टर नेगेटिव के बाद आपका स्कोर कितना बनता है, ठीक। एक पेपर सेट किया आपने, ठीक। अब एक पेपर सेट में चाहे वो 200 नंबर का है, 100 नंबर का है, 250 नंबर का है, 300 नंबर का है, तो वो आप एक नोटबुक में डेट के हिसाब से उसको नोट करके रखें कि आज मेरा इस डेट में इतने पेपर को इतना मैंने अटेम्प्ट किया इतने टाइम में और इतना मेरा स्कोर हुआ, इतने सही थे, इतने गलत, और इतना मेरा ओवरऑल स्कोर बना आफ्टर नेगेटिव मार्किंग। तो ये सारा आपके पास डिटेल होनी चाहिए डे बाय डे, ठीक है। एक दिन में आपने क्या किया, पेपर सेट किया और क्या किया उसमें आपने उसको चेक करने के बाद फाइनली उसका पूरा स्कोर कार्ड जारी किया। अब नेक्स्ट डे क्या वर्क रह जाएगा आपका कि जो आपके क्वेश्चन छूट गए, ठीक। अब जो आपके क्वेश्चन छूट गए, अब आपको वो देखना है कि वो क्वेश्चन आपको किस वजह से छूटे हैं, क्या आपने कोई मिस्टेक की है इस वजह से वो छूटे, ठीक है, टाइम की वजह से छूटे या फिर आपने कोई मिस्टेक की उसकी वजह से वो गलत हुए, है ना। तो ये 3-4 चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो आप अब ये देखिए, अगर कोई मिस्टेक हुई है तो वो मिस्टेक किस वजह से हुई, जल्दबाजी की वजह से हुई या किस वजह से हुई, तो उस मिस्टेक को तुरंत के तुरंत वहाँ पर रिमूव कीजिए। साथ ही अगर कोई क्वेश्चन छूट गया है, क्वेश्चन टफनेस की वजह से छूट गया है या आपको आता नहीं था, आपको याद नहीं था, उस वजह से छूटा है, तो उस क्वेश्चन को देखिए। ठीक है, बात करूँ जीके की और इंग्लिश की। जीके और इंग्लिश में काफ़ी सारा पोर्शन लर्निंग बेसिस पे होता है, याद करने वाली चीज़ होती हैं। तो अगर कोई क्वेश्चन वहाँ से छूटा है तो वो भी आप साथ के साथ पढ़ लीजिए कि इस क्वेश्चन का आंसर ये था, है ना। तो आपका फर्स्ट डे आपको पेपर करना है, उसका स्कोर कार्ड जारी करना है और सेकंड डे उसका पूरे पेपर को आपको ओवरऑल को कंप्लीट कर लेना है, मतलब उसको अच्छे से समझ लेना है कि अब मेरे 100 क्वेश्चन में से 100 क्वेश्चन पूरी तरह से प्रिपेयर हो जाते हैं। समझ में आई बात? क्लियर? मैं एक बार फिर से आपको समझाता हूं कि फर्स्ट डे आपको करना क्या है, उस पेपर को, पूरे पेपर को सॉल्व करना है जितना भी आप कर पाते हैं, कि लिमिटेड टाइम पीरियड जो भी आपके एग्जाम का टाइम होता है उसके अकॉर्डिंग, और उसको पूरे का स्कोर कार्ड आपको जारी करना है। और नेक्स्ट डे पूरे पेपर को आपको प्रिपेयर कर लेना है। जो आपने सही किया था वो तो ठीक किया था, लेकिन जो मिस्टेक की थी, जो गलती की थी, वो रिमूव करनी है। साथ ही आपको जो क्वेश्चन नहीं आता था या जो क्वेश्चन आपको याद नहीं था उसको भी साथ के साथ प्रिपेयर कर लेना है। ठीक, अब थर्ड डे आपको क्या करना है, फिर एक नेक्स्ट सेट उठाना है और वो उसी टाइप से सॉल्व करना है, साथ ही उसका स्कोर कार्ड जारी करना है। थर्ड डे, फिर थर्ड डे ये करने के बाद फिर फोर्थ डे, फिर उसका पूरे को आपको ओवरऑल को कंप्लीट प्रिपेयर करना है। इसी बेसिस पे आपको डेली आगे बढ़ते चले जाना है। तो मैं मानता हूँ एक महीने में आपके पेपर सेट तैयार हो जाएंगे 15 सेट तैयार हो जाते हैं। और नॉर्मली किसी भी पेपर सेट में होते हैं तो 10, 15 या 20 सेट ही होते हैं। तो जो बच्चे लगातार 2 से 3 महीने, सॉरी 2 से 3 साल से लगातार तैयारी कर रहे हैं, तो उनको अपने आप में इंप्रूव लाने के लिए सबसे बेस्ट तरीका यही है। एक सेट कंप्लीट हो जाए, फिर आप तुरंत मार्केट से जाइए, 100, 150, 200 रुपये तक की कीमत में आपको फिर कोई दूसरे पब्लिकेशन का सेट परचेज कर लेना है। कोई एक्स्ट्रा बुक पढ़ने की आपको फिर कोई नीड नहीं रह जाती। हाँ, कोई क्वेश्चन अगर डाउट करता है, कोई क्वेश्चन डाउट करता है कि इसका आंसर ये नहीं ये हो सकता है, तो उसको आप ज़रूर चेक कर लीजिए। आप बुक से चेक कर लीजिए, नहीं तो आप गूगल पर सर्च कर कर देख लीजिए कि उसका आंसर सही या गलत क्या है, क्योंकि गलत चीज़ भी पड़ी हुई नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको day by day, day by day इस प्रोसेस पे काम करना है। और मैं यकीन से कहता हूँ 2 से 3 घंटे आपको डेली देना होगा। वो आपके पेपर के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपका 2 घंटे का पेपर है, ठीक है, तो आपको 3 घंटे डेली देना पड़ेगा, और आपका अगर 1 घंटे का पेपर है तो 2 घंटे डेली देना होगा, है ना। तो इतना आपको करना पड़ेगा।
और मैं मानता हूँ फिर आप कहीं भी पीछे नहीं रहने वाले हैं। इस बात को आप लिख के रख लीजिए, इस बात को मैं पूरे 100% श्योर तरीके से कह सकता हूँ, क्योंकि ये मेरा खुद का आजमाया हुआ तरीका है। काफ़ी स्टूडेंट्स को मैंने ये सजेस्ट की है बात। मैं ऑनलाइन तो आपको बता ही रहा हूँ, यूट्यूब के जरिए बता रहा हूँ, मेरी ऑफलाइन क्लास चलती हैं, ठीक है, जहाँ मैं सामने पढ़ाता हूँ, तो वहाँ भी मैं इस चीज़ को स्टूडेंट्स को बताता हूँ और काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने में आता है, ठीक है। क्योंकि केवल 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 पढ़ते रहने से कुछ नहीं हाथ लगने वाला, ये आप जान लीजिए। क्यों? क्योंकि केवल पढ़ते रहने से क्या है, जब तक आपको उस पेपर पर कमांड नहीं है कि किस टाइप का पेपर आना है, आप उस चीज़ से फैमिलियर नहीं होंगे कि पेपर में किस किस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। अगर कोई क्वेश्चन आपका अटक जाता है तो क्या उस पर आपको रुकना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अगर आप पहले से आप उस चीज़ को समझकर चलेंगे तो निश्चित रूप से आपको एग्जामिनेशन हॉल में फ़ायदा मिलेगा। आप उस टाइम मैनेजमेंट को मेंटेन कर पाएंगे एग्जामिनेशन हॉल में, और जो क्वेश्चन के लेवल होते हैं, इजी लेवल, मॉडरेट लेवल या टफ लेवल, तो उसको भी आप भली भांति पहले से समझ जाएंगे कि हर पेपर में इतना तो लेवल में आता ही आता है चेंजिंग, ठीक। तो यही बातें हैं जो आपको ध्यान में रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो जाती है। तो आज की इस वीडियो में बताई हुई टिप्स को अगर आप फॉलो करेंगे तो निश्चित रूप से आप 100% फ़ायदा उठा पाएंगे। तो स्टूडेंट्स का लगातार क्वेश्चन बन रहा था कि कुछ ऐसी चीज़ें बताइए कि हम 1 साल से 2 साल से तैयारी कर रहे हैं और अच्छा खासा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, और एग्जामिनेशन हॉल में तो बिल्कुल सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है, मतलब, है ना। तो बिल्कुल इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। तो गाइज़, वीडियो इसलिए बनाना ज़रूरी था, आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, आपको थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। आप इस तरह से काम करके देखिए, ज़्यादा नहीं, आप एक महीने काम करके देखिए। मैं ये कहता हूँ कि इस चीज़ को, जो चीज़ मैंने आपको बताई है उस पर एक महीने काम करके देखिए, फिर मुझे बताना कि आपको फ़ायदा हुआ या फिर नुकसान। देखिए, पढ़ाई है, कभी नुकसान तो कुछ होगा ही नहीं ना, है ना, नुकसान तो कुछ होगा ही नहीं, हमेशा पढ़ने से कुछ एक्स्ट्रा मिलता ही है। तो इस वे में करके भी देख लीजिए। मेरे को तो पूरा श्योर हूँ, मैं तो श्योर हूँ, तभी मैं देखिए यहाँ पर मैं जो भी चीज़ें आपको बताता हूँ वो पूरी तरह से 100% श्योर होने के बाद ही आपको बताता हूँ। तो आप और आजमा के देख लीजिए। तो गाइज़, आज की वीडियो बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कर लें, क्योंकि इसी तरह की मोटिवेशनल इंस्पिरेशनल वीडियो हम लगातार अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हैं, तो वो सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। धन्यवाद।